Hello friends, my name is Doctor Mohammad Sajid Ali, I am diabetologist and general physician. अब हम बात करेंगे DIABETES के COMPLICATIONS पे। तो मेजर COMPLICATIONS जो DIABETES के वो क्या है, डायबिटिक न्यूरोपैथी, यानी रगों में, रगों का जो अपना निज़ाम है उस पर असरअंदाज होती है और उससे आपको बॉडी में सेंसेशंस वगैरह कम हो जाते हैं और उससे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन और फर्दर होते हैं। दूसरा है डायबिटिक नेफ्रोपैथी, इसमें क्या होता है, आपका किडनी डैमेज हो जाता, किडनी डैमेज हो गया, किडनी का फंक्शन वगैरह डिरेंज हो जाता और कंसिक्वेंटली पेशेंट डायलिसिस पे जाता। और एक कॉम्प्लिकेशन है साइलेंट मायोकार्डियल इन्फेक्शन, एम आई होता है इसमें। साइलेंट मतलब बगैर चेस्ट पेन के पेशेंट को उतना पता ही नहीं चलता क्योंकि न्यूरोपैथी रहता है उसको, जो सेंसेशन वगैरह जो रगों में की वजह से इंसान को जो पेन का जो सेंसेशन आता बिकॉज ऑफ नर्व्स, तो जो नर्व्स इसमें डैमेज हो जाते हैं DIABETES में, जिसकी वजह से वो चेस्ट पेन वगैरह ज़्यादा फील नहीं होता और वो साइलेंट एम आई कार्डियक अरेस्ट हो सकता पेशेंट को। और दूसरा क्या है, डायबिटिक रेटिनोपैथी, इसमें क्या होता, आँख जो अपना ऑप्टिक नर्व है जो जिससे हमको विजन आता, वो ऑप्टिक नर्व डैमेज होके DIABETES, अनकंट्रोल DIABETES की वजह से हमारा विजन लॉस होने का चांस रहता। और ये जो विजन लॉस है ये परमानेंट होता, मतलब इरिवर्सिबल डैमेज हो जाता ऑप्टिक नर्व को, जिसकी वजह से परमानेंटली ब्लाइंड हो जाते हैं ये लोग। और एक है पेरिफेरल वैस्कुलर डिसीज़ होती है। वैस्कुलर डिसीज़ इसमें क्या होती है, जैसा आमतौर पे जैसे कि आप डायबिटिक फुट वगैरह नाम सुनेंगे, डायबिटिक फुट या अल्सर हो जाता, पैरों में ज़ख्म वगैरह हो जाता, एक आम जो है ना कॉम्प्लिकेशन DIABETES का, जिसकी वजह से गैंग्रीन हो जाता, मतलब ब्लड सप्लाई उसमें कम हो जाती और आहिस्ता आहिस्ता वो अगर इन्फेक्शन ऊपर की तरफ आते गया तो एक एक अपना लिम्ब को एम्पुट कर देना पड़ता। जैसा पहले फिंगर्स निकाल देते, फिर टो निकाल देते, फिर फुट निकाल देते, फिर बिलो नी एम्पुटेशन, इस तरीके से पूरा लिम्ब भी लॉस हो सकता। उसी तरह से और भी कहीं पे भी अगर ज़ख्म है तो वो हीलिंग में बहुत डिले होता। तो ये मेजर कॉम्प्लिकेशन क्या हो गए, diabetic nephropathy, diabetic neuropathy, diabetic retinopathy, peripheral vascular disease और एक एम आई कार्डियक अरेस्ट वगैरह हो सकता। अब ये इस आहिस्ता आहिस्ता आपको जब नर्व्स के आपके ये सेंसेशन ख़त्म हो जाते हैं तो आपको एहसास ख़त्म हो जाता है। जैसा कि आपको अगर पैर को कोई मार लग गया वगैरह तो आपको उसका एहसास नहीं होता, आपको मार भी लग जाता, ब्लीडिंग भी होती, लेकिन आपको पता नहीं चलता। फिर सामने वाला आपको देख के बोलता देखिए आपको मार लग गया, आपको आपका ब्लीडिंग हो रहा, तो अब आपको पता चलता। तो जो, जो नर्व्स जो कॉम्प्लिकेशन DIABETES की तरफ से जब ख़राब हो जाते तो आपके ये चीज़ें डेवलप हो जाते हैं। आहिस्ता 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 वो पूरी बॉडी में भी आपके असरात पैदा होना लगते। और रेटिनोपैथी में क्या होता है कि आपकी ऑप्टिक नर्व डैमेज होके विजन लॉस होता। आमतौर पे विजन चले गया तो लोग क्या करते हैं, दूसरों के आई बॉल वगैरह ट्रांसप्लांट करते हैं। आजकल जो आमतौर पे जैसा आई बैंक वगैरह है, ये लोग क्या करते हैं, कोई जो लोग यानी जिसकी डेथ हो आती है वो लोग अपना आई डोनेट कर देते हैं, तो जो अंधे लोग हैं उनको देते, उनको वो जब ट्रांसप्लांट करे तो उनको दिखने लगता। लेकिन ये DIABETES का जो विजन लॉस है, इवन इसमें अगर आप ट्रांसप्लांट भी करा लेंगे दूसरे के आँख, तो आपको इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, आपका विजन वापस आने वाला नहीं। उसी तरीके से जब किडनी भी इसमें डैमेज होती, ये क्रॉनिक यानी रीनल फेलियर बोलते हैं इसको, जिससे कि किडनी भी इरिवर्सिबल डैमेज हो जाती है। आहिस्ता आपको जैसा ही उसका फंक्शन ख़त्म होगा तो आपको डायलिसिस पे जाना पड़ता, फिर आप डायलिसिस पे रहते। फिर उसका एक क्या है, उसका जो आप अगर आपके पास है उतनी कैपेसिटी या कोई आपको डोनेट करने वाले हैं किडनी, तो फिर उनसे किडनी डोनेट करें उन्होंने, फिर आप लिए तो जब आपका किडनी फंक्शन होता है। लेकिन उसमें भी क्या है, रिस्क है, हाई रिस्क है वो। बाज़ किडनी को दूसरों की किडनी को बॉडी आपकी रिजेक्ट कर देती है, फिर उसके बाद एक्सेप्ट भी करी तो आपकी इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि आपको कोई भी इन्फेक्शन होने का ज़्यादा डर रहता, फिर आपके आगे बहुत ज़्यादा आपको केयरफुल रहते हुए ज़िंदगी गुजारना पड़ता। उसी तरीके से ये आपका जब पेरिफेरल वैस्कुलर डिसीज़ वगैरह हो जाती, इसमें भी आपको काफ़ी मुश्किलात का सामना पड़ता, अल्सर्स हो जाते हैं आपको, इसमें आपको हील नहीं होता, फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसा मैं बताया वो एम्पुटेशन कर देना पड़ता है। तो जो भी इसमें कॉम्प्लिकेशन हो रहा है, आप गौर करिए, ये सब इरिवर्सिबल कॉम्प्लिकेशन हो रहा है। मतलब एक बार ये कोई चीज़ डैमेज हो रही तो फिर ये वापस रिपेयर होने के चांसेस बिल्कुल नहीं के बराबर है। तो diabetes complications are very dangerous complication. अब ये diabetes कॉम्प्लिकेशन से हम बचना कैसा? बचने का सिंपल ये तरीक़ा है कि हम अपने शुगर को बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल करना। DIABETES जो है हमको type 2 diabetes, इसको हम अच्छी तरीके से कंट्रोल भी कर सकते हैं, रिवर्स भी कर सकते हैं। अब कंट्रोल करने के लिए हमको क्या करना चाहिए कि हमको तीन चीज़ करना चाहिए। एक, हाई जो कार्बोहाइड्रेट हम जो डाइट ले रहे हैं इसको बिल्कुल बंद कर देना, हाई प्रोटीन और फैट डाइट लेना, कार्बोहाइड्रेट को मिनिमाइज़ कर देना, डायरेक्ट शुगर वगैरह को छोड़ देना, फास्ट फूड छोड़ देना, बाहर का फूड छोड़ देना, ये जो ऑयली फूड्स वगैरह अनहेल्दी जितने भी है वो फूड से हम दूर चले जाना। और दूसरा क्या है, स्लीप। स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको अर्ली स्लीप होना है जल्दी, और मिनिमम एट आवर्स हमको सोना ही सोना है। तो ये एट आवर्स में हमारी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन काम करता और अपनी बॉडी को रिपेयर करता, रिजुविनेट करता। तो ये हमको स्लीप भी बहुत ज़रूरी है, मिनिमम एट आवर्स सोना है हमको, शाम में अर्ली सो जाना है। फिर तीसरा क्या है, वो फिजिकल एक्टिविटी है। आप जब तक के अच्छी फिजिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे आप शुगर पे कंट्रोल नहीं कर सकते। DIABETES को आपको कंट्रोल करना है तो minimum one hour to one and half hour physical activity कोई भी फॉर्म में, जैसा वॉकिंग है, साइकिलिंग है, या आप स्विमिंग है, या अगर जिम ज्वाइन करना चाह रहे हैं आप जिम कर लो। अगर आपको बाहर वॉक करना नहीं है तो ट्रेडमिल कर लो, कोई ना कोई एक्टिविटी। अब आप बहुत ज़्यादा ओबीज़ हो गए या पैरों में दर्द है, पेन्स वगैरह हम कुछ नहीं कर सकते, तो इवन आप चेयर पे बैठे बैठे भी एंटी ग्रेविटी कुछ एक्सरसाइज रहते वो आप करके कुछ ना कुछ आप बॉडी को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा कर सकते हैं, आहिस्ता आहिस्ता ही सही, लेकिन आपको कुछ ना कुछ इसके फ़ायदे होते हैं। तो आप diabetes को जितनी अच्छी तरीके से अर्ली स्टेज में कंट्रोल कर लेंगे तो ये diabetes के कॉम्प्लिकेशन से आप बचेंगे। Diabetes complications are highly dangerous, मतलब इरिवर्सिबल है, उसका फिर आपको वापस आना बहुत मुश्किल है, रिपेयर होना बहुत मुश्किल है, तो वन वे हो जाता हो। तो डायबिटिक कॉम्प्लिकेशन से बचने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि हमको जैसे हमको पता चला कि हमको शुगर हो गई या डिटेक्ट हो गई, तो उसी दिन से हमको ये हमेशा अपना गोल ये रखना कि हम कॉम्प्लिकेशन से हमको बचना है। diabetes को ट्रीट करना या वक्तिया तौर पे शुगर के अपने जो लेवल्स है उसको कंट्रोल कर लेना, वो हमारा गोल नहीं रहना। हमारा गोल ये रहना कि हम diabetes के जो कॉम्प्लिकेशन है, क्योंकि diabetes क्या है, एक सिस्टमिक डिसीज़ है, प्रोग्रेसिव डिसीज़ है। सिस्टमिक मतलब ये बॉडी के हर आर्गन पे इफेक्ट करती। क्यों करती? क्योंकि जो ब्लड शुगर आपकी जो हाई रहती है वो ब्लड में रहती है। वो ब्लड कहाँ है? ब्लड पूरा आपके बॉडी में हर जगह आपके ब्लड है, तो जहाँ जहाँ पे ब्लड है वहाँ वहाँ वो आर्गन को डैमेज करेंगी। वो आर्गन डैमेज जो है वही कॉम्प्लिकेशन है। तो वो हमको कॉम्प्लिकेशन इससे बचना है तो सीधा सीधा हम diabetes को अच्छी तरीके से कंट्रोल कर लेना और अपनी लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई कर लेना, क्योंकि diabetes type two is a basically it's a life style disease. जब तक हम अपने लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई नहीं करेंगे इस पर काबू पाना बहुत मुश्किल है, और जब इस पर काबू नहीं पाएंगे तो हम कॉम्प्लिकेशन से बचना बहुत मुश्किल है। तो इसके जो COMPLICATIONS है इसके बारे में आप बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहना, बहुत ज़्यादा अवेयर रहना, लोगों को भी अवेयर करना है, क्योंकि एक बार ये कॉम्प्लिकेशन डेवलप होगा तो हम फिर वापस उसको रिवर्स नहीं कर सकते। और आजकल तो बच्चों के अंदर भी अर्ली, यानी पहले तो जुवेनाइल diabetes थी जो टाइप वन, इवन टाइप टू भी अभी अर्ली एजेस में आ जा रही है। वजह क्या है? क्योंकि बच्चों का भी लाइफ स्टाइल अब इतना ख़राब हो गया। आप यंग बच्चों को देखेंगे, यानी टेंथ के बच्चे ले लो आप, इवन हाई स्कूल के बच्चे ले लो या इंटरमीडिएट के, डिग्री के, जो स्टूडेंट्स की जो लाइफ स्टाइल हो गई वो क्या हो गई, रात में लेट नाइट जगना, गैजेट्स पे, कंप्यूटर पे, लैपटॉप्स पे, मोबाइल्स पे, और फिर देर तक सोना, और फिजिकल एक्टिविटी कुछ भी नहीं, गेम भी खेल रहे हैं तो मोबाइल पे खेल रहे हैं, यानी बिल्कुल आउटसाइड की टोटल एक्टिविटी ख़त्म आहिस्ता आहिस्ता हो जा रही। तो बच्चों के ऊपर ख़ास तौर पे हमको ध्यान देना है। जो भी माँ बाप है वो ये मेक श्योर करना कि बच्चे जल्दी सोना, जल्दी उठना, और कोई ना कोई एक उनके अंदर कल्चर डेवलप करना है कि कोई ना कोई एक स्पोर्ट्स को वो लोग अपना लेना और वो स्पोर्ट्स में वो लोगों को रेगुलर एक्टिविटी कराना, ये माँ बाप का फ़र्ज़ है। अगर ये माँ बाप अभी से इनको कंट्रोल नहीं करेंगे, क्योंकि अभी मॉडर्न लाइफ इतनी ज़्यादा यानी नाइट लाइफ की तरफ जा रही है कि जिससे कि आगे चल के आपके बच्चों को कोई ना कोई बीमारी लायक होने के काफ़ी काफ़ी चांसेस है। तो बेहतर यह है कि आप आहिस्ता आहिस्ता अभी से बच्चों को अपने कंट्रोल करो, कोई लोगों पे मत छोड़ो, टीचर्स पे या मोहल्ले के लीडर्स पे, सोशल एक्टिविटीज़ उन लोगों को छोड़ दो। आप अपने बच्चों को अपन कंट्रोल करना सीखो, आहिस्ता आहिस्ता पूरे समाज में इंशाल्लाह ये तब्दीली आ जाएंगी। Thank you.